प्यारे विद्यार्थियों, आज मैं कक्षा नौ के जीव विज्ञान से संबंधित लेसन जीवन की मौलिक इकाई the fundamental unit of life, इस पर थोड़ा सा मैं चर्चा करने जा रहा हूं। तो थोड़ा सा ध्यान बनाए रखेंगे बच्चों और टॉपिक को अच्छी तरह से सुनने का प्रयास करेंगे। कॉर्क के पतले काट के अवलोकन पर Robert Hook ने पाया कि इनमें अनेक छोटे-छोटे प्रकोष्ठ हैं जिसकी संरचना मधुमक्खी के छत्ते जैसी प्रतीत होती है। कर्क, जैसे कोई बोतल को बंद करने के लिए जो कर्क वगैरह या इस्तेमाल करते हैं, इसको जब अच्छी तरह से ऑब्जर्वेशन किया गया तो Robert Hook ने पाया कि इनमें अनेक छोटे-छोटे प्रकोष्ठ हैं। प्रकोष्ठ का मतलब छोटे-छोटे कमरा या खाने जो बना हुआ है, जिसकी संरचना मधुमक्खी के छत्ते जैसे प्रतीत होती है और जिसकी संरचना कैसे फील हो रही है मधुमक्खी के छत्ते जैसे। अब बच्चे देखे होंगे मधुमक्खी के छत्ते में छोटी-छोटी हेल, अनगिनत हेल हॉल होती है। तो कर्क एक पदार्थ है जो वृक्ष की छाल से प्राप्त होता है। तो कर्क क्या है? एक पदार्थ है, एक मैटर से जो कहाँ से प्राप्त होती है? वृक्ष की छाल से। सन उन्नीस सौ सोलह सौ पैंसठ में हुक ने इसे स्वनिर्मित सूक्ष्मदर्शी में देखा था। तो सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में इन्हें जो है ना सेल्फ मेड जो माइक्रोस्कोप होता है उनमें देखा गया था। Robert Hook ने इस प्रकोष्ठों को कोशिका या सेल लैटिन शब्द है जिसका अर्थ होता है छोटा कमरा। तो Robert Hook जी के द्वारा प्रकोष्ठों में कोशिका, C double L cell, cell that means हो जाता है कोशिका हिंदी में, लेकिन लैटिन भाषा में इसका अर्थ हो जाता है बच्चों छोटा कमरा, स्मॉल रूम। उपरोक्त घटना छोटी तथा अर्थहीन लाती हो, लेकिन घटना है। भले ही आम लोगों के जीवन में इसका कोई उतना महत्व नहीं है, लेकिन विज्ञान में इसकी बहुत ही महत्वपूर्ण घटना है। इस प्रकार सबसे पहले हुक ने देखा कि सजीवों में अलग-अलग एकक होते हैं। तो सर्वप्रथम Robert Hook जी के द्वारा ये देखा गया कि सजीवों में अलग-अलग एकक होता है। इन एककों का वर्णन करने के लिए जीव विज्ञान में कोशिका शब्द का प्रयोग आज तक किया जाता है। विज्ञान में कोशिका का प्रयोग किया जाता है। आओ कोशिका के विषय में और जानकारी प्राप्त करें। तो what is cell और सेल क्या होती है इसके बारे में और अच्छी तरह से स्टडी कर लें और इसके बारे में नॉलेज ऑब्टेन कर लें। सजीव किससे बने होते हैं? क्रियाकलाप 5.1। प्याज का एक छोटा टुकड़ा लो। क्या बोल रहा बच्चों की प्याज का एक छोटा सा टुकड़ा लो। चिमटी की सहायता से हम प्याज की अवतल सतह की और भीतर सतह से झिल्ली उतार सकते हैं। प्याज का एक छोटा सा टुकड़ा लो और उसमें चिमटा की सहायता से उसकी एक एक झिल्ली परत को हटाते जाओ। इस झिल्ली को तुरंत पानी वाले वॉच गिलास में रख लेते हैं। इससे झिल्ली मुड़ने आ जाएगी। हम इस झिल्ली से क्या करें? एक कांच की स्लाइड लो, इस पर पानी की एक बूंद डालो। एक कांच की, अब कांच गिलास में रखी झिल्ली के इस छोटे टुकड़े को इस स्लाइड पर रख दो। यह ध्यान रखें कि झिल्ली बिल्कुल सीधी हो। एक पतला पेंट ब्रश इस झिल्ली के स्लाइड पर रखने में आपको सहायता कर सकता है। अब इस प्रकार एक बूंद सेफ्रामाइन को, को डालो और इसे कवर और इसे कवर कर दो। विभिन्न <clears throat> आकार को हम इसे देख सकते हैं, जान सकते हैं। स्लिप से ढक दो। कवर स्लिप को सुई की सहायता से इस प्रकार रखें जिससे कि उससे वायु के बुलबुले न आए। अपने अध्यापक से सहायता लें, अपने टीचर से हेल्प लेने के बोल रहा है। हमने प्याज की झिल्ली की अस्थायी स्लाइड बनाई है। अब हम इसे पहले कम शक्ति वाले तथा उसके बाद उच्च शक्ति वाले संयुक्त सूक्ष्मदर्शी से देखते हैं। ये देखिए, ये माइक्रोस्कोप का संयुक्त सूक्ष्मदर्शी है जो जॉइंट माइक्रोस्कोप है। अब इसमें देखिए क्या दिखाया जा रहा है। ये नेत्रिका लेंस है जहाँ ऊपर कैसे हम देखते हैं। ये प्रारंभिक समायोजन है, ये सूक्ष्म समायोजन है, भुजा है। इसके सारे पार्ट्स एपरेटस का दिखाया जा रहा है इस लेंस के और माइक्रोस्कोप के। तो इस प्रकार से आपने क्या देखा? क्या आप जो संरचना सूक्ष्मदर्शी के द्वारा देखते हैं उसे कागज़ पर खींच सकते हैं? क्या ये चित्र 5.2 जैसे दिखाई देती है? अब जो संरचना हमें माइक्रोस्कोप की हेल्प से दिखलाई पड़ा उसको जो है ना जब हम बनाते हैं तो इस तरह की ये जो है ना दिखाई पड़ती है प्याज की झिल्ली की कोशिकाएं। अब उसमें कौन कौन से पार्ट्स से देख सकते हैं, केंद्रक है और कोशिकाएं हैं। तो चलिए बच्चे, thank you, बने रहिए चैनल के साथ। नेक्स्ट क्लास में इसे कंटिन्यू करूँगा।